नमस्कार दोस्तों, मैं सुशील कुमार आपके अपने favourite YouTube channel Seedage agriculture में स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज का जो हमारा टॉपिक है ये फल विज्ञान के ऊपर है। फल विज्ञान जिसे हम लोग POMOLOGY के नाम से भी जानते हैं। अगर हम POMOLOGY की डेफिनेशन की बात करें तो मैं आपको बता दूं कि कृषि विज्ञान की वह शाखा, या आप ऐसा भी कह सकते हैं कि उद्यान विज्ञान की वह शाखा जिसके अंतर्गत हम लोग फलों की खेती का अध्ययन करते हैं, जिसे हम लोग क्या कहते हैं, फ्रूट साइंस या POMOLOGY या फल विज्ञान कहते हैं। ठीक है दोस्तों, ये हुई हमारे डेफिनेशन। जो POMOLOGY है ये लैटिन प्लस ग्रीक वर्ड से लिया गया है। पोमो जो कि लैटिन वर्ड से लिया गया है, लॉजी जो कि क्या है, ग्रीक वर्ड से लिया गया है। अगर हम लोग ऐसा कहें कि पोमो मीन्स इसमें फ्रूट से फ्रूट से है और लॉजी का मतलब स्टडी करने से है। तो दोस्तों ये हुई हमारा फल विज्ञान के बारे में थोड़ी जनरल इन्फॉर्मेशन। यदि आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे यूट्यूब चैनल सीडेज एग्रीकल्चर को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे आपको एग्रीकल्चर जैसी नई नई नोटिफिकेशन मिलती रहे। दोस्तों हमारा यह चैनल एग्रीकल्चर रिलेटेड सभी एग्ज़ाम के लिए, चाहे वो यूजी हो, पीजी हो या जेआरएफ हो, एसआरएफ हो, नेट नेट हो, इसके साथ साथ अदर कंपटीशन एग्ज़ाम हो, उन सभी की तैयारी कराता है। तो दोस्तों सबसे पहले हम लोग स्टार्ट करते हैं, जैसे कि सबसे पहला है कि भारत का फल उत्पादन में चीन के बाद दूसरा स्थान है। तो दोस्तों हम आपको बता दें कि सर्वाधिक जो फल उत्पादन करने वाला देश है वो चीन है, जो कि प्रथम स्थान पर है, और भारत जो है जो कि द्वितीय स्थान रखता है। अगला देखते हैं दोस्तों हम लोग, भारत में सर्वाधिक फल आंध्र प्रदेश में होता है। दोस्तों सर्वाधिक फल आंध्र प्रदेश में होता है। अगला दोस्तों हम लोग देखते हैं कि भारत में जो फ्रूट है वो कौन-कौन से फ्रूट प्रथम स्थान पे आते हैं। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, भारत में आम, केला, चीकू, नींबू उत्पादन जो है प्रथम स्थान पर है। अगला देखते हैं दोस्तों, विश्व में हम लोग कौन से स्थान पर आते हैं कि जो विश्व में हम लोग फल उत्पादन में तेरह प्रतिशत योगदान भारत देता है। अगला है दोस्तों, भारत में भारत के कुल उद्यानिकी उत्पादन में फल का योगदान तीस प्रतिशत है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट है दोस्तों हमारा, भारत में उत्पादन की दृष्टि से केला, आम, नींबू, मतलब यहाँ पे ऐसा है कि सबसे ज़्यादा हमारे यहाँ केला होता है, फिर आम होता है, फिर नींबू वर्गीय फसल होती है। अगला दोस्तों हम लोग देखें कि भारत में क्षेत्रफल की दृष्टि से, मतलब हमारे यहाँ जो सबसे ज़्यादा जो क्षेत्रफल में लगा हुआ हुआ जो फल है वो आम है, दूसरे नंबर पे नींबू है और तीसरे नंबर पे केला है। तो दोस्तों यहाँ पे आपका क्वेश्चन ऐसा बन सकता है कि भारत में उत्पादन की दृष्टि से सबसे ज़्यादा कौन सा फल होता है, तो दोस्तों वो केला है।
अगर आपसे ये क्वेश्चन पूछा जाए कि भारत में क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे ज़्यादा कौन सा फल है, तो दोस्तों वो आम है। अगला दोस्तों हम देखते हैं कि भारतीय औषधि अनुसंधान परिषद के के अनुसार प्रत्येक व्यक्ति को प्रतिदिन पचासी ग्राम फल कम से कम खाने चाहिए। कितना खाना चाहिए? 85 ग्राम्स फ्रूट क्या है प्रतिदिन अपनी डाइट में लेना चाहिए। नेक्स्ट दोस्तों भारत में जो उपलब्धता है 201 ग्राम प्रति व्यक्ति प्रतिदिन। ठीक है दोस्तों, क्या है कि ये फ्रूट की मतलब हाँ। अगला दोस्तों हम लोग देख लेते हैं कि जो फल का, फलों का जो वर्गीकरण है, क्लासिफिकेशन ऑफ फ्रूट्स। तो दोस्तों क्लासिफिकेशन ऑफ फ्रूट्स को हमने बहुत दो तीन भागों में बांटा है। सबसे पहला जो है जलवायु के जलवायु के आधार पर फलों का वर्गीकरण, classification of fruit based on climate requirement. तो दोस्तों इसमें तीन तीन प्रकार की जलवायु होती है। सबसे पहले है जो जलवायु है उसे हम लोग कहते हैं उष्ण फल जलवायु, जिसे हम लोग ट्रॉपिकल फ्रूट्स कहते हैं। दूसरा होता है दोस्तों समशीतोष्ण फल, जिसे हम लोग सब ट्रॉपिकल फ्रूट कहते हैं। तीसरा होता है दोस्तों शीतोष्ण फल, जिसे हम लोग टेम्परेट फ्रूट क्लासिफिकेशन कहते हैं। दोस्तों अब हम देखते हैं सबसे पहले ट्रॉपिकल फ्रूट्स, जिसे हम लोग उष्ण फल के नाम से जानते हैं। दोस्तों इसमें होता क्या है, वे फल जिन्हें ग्रीष्म काल में गर्म व आर्द्र तथा शीतकाल में ठंड कम ठंडी जलवायु की आवश्यकता पड़ती है, जिसे हम लोग कहते हैं उष्ण फल या ट्रॉपिकल फल। उदाहरण के लिए हम लोग ऐसा बोल सकते हैं आम, केला, काजू, चीकू, पपीता। ठीक है दोस्तों, आम, केला, काजू, चीकू, पपीता, ये सभी क्या है, ट्रॉपिकल फ्रूट्स हैं, जिसे हम लोग उष्ण फल भी कहते हैं। दूसरा है दोस्तों हमारा समशीतोष्ण फल, जिसे हम लोग सब ट्रॉपिकल फ्रूट्स कहते हैं। तो दोस्तों अगर इसको समझना है तो हम ऐसे समझ सकते हैं कि समशीतोष्ण फलों को उगाने के लिए ग्रीष्मकालीन गर्म व अपेक्षाकृत शुष्क होना चाहिए तथा शीतकालीन में कम सर्दी की आवश्यकता होनी चाहिए। तो दोस्तों इसका जो उदाहरण है जैसे कि लीची, नींबू, अमरूद, अंजीर, संतरा, खजूर, आंवला, बेर, अनार व लेमन। ठीक है दोस्तों, एक बार फिर से उदाहरण को हम लोग देख लेते हैं। लीची, नींबू, अमरूद, अंजीर, संतरा, खजूर, आंवला, बेर, अनार, लेमन, ये दोस्तों सब समशीतोष्ण फलों के उदाहरण है। अगला देखते हैं दोस्तों हम लोग शीतोष्ण फल, जिसे हम लोग टेम्परेट फ्रूट के नाम से जानते हैं। दोस्तों इस वर्ग के फलों को ठंडे क्षेत्रों में उगाया जाता है, जहां सर्दियों में जमाव बिंदु से नीचे चला जाता है। दोस्तों मतलब ऐसा है, मतलब ऐसे क्षेत्र जहां पर बहुत अधिक ठंड पड़ती हो, जहां पे जो टेम्परेचर है वो माइनस से भी नीचे चला जाता हो, जिसे हम लोग शीतोष्ण या टेम्परेट फ्रूट कहते हैं। दोस्तों इस क्षेत्र में गिरने वाले फल सर्दियों में अपनी पत्तियां गिरा देते हैं और प्रसुप्त अवस्था में चले जाते हैं, मतलब डॉर्मेंसी पीरियड में वो चले जाते हैं। फॉर एग्जांपल हम लोग ऐसा बोल सकते हैं जैसे सेब, आलू, नाशपाती, आलूचा, बादाम, अखरोट, एप्रिकोट, पीकनट, चेरी, स्ट्रॉबेरी, ये सभी दोस्तों जो कि क्या है, टेम्परेट फ्रूट हैं।
अगला वर्गीकरण दोस्तों हमारा वृद्धि की प्रकृति के आधार पर है। तो दोस्तों इस वर्गीकरण में सबसे पहले हम आपको बता दें शाकीय फल, जिसे हम लोग हर्बियस प्लांट फ्रूट कहते हैं। अगला है दोस्तों झाड़ी, झाड़ीनुमा वृद्धि वाले फल, जिसे हम लोग शर्बल ग्रोथ फ्रूट कहते हैं। अगला है दोस्तों हमारा काष्ठीय संरचना वाले, मतलब जो कि वुडी स्ट्रक्चर फ्रूट होते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले शाकीय फल के बारे में हम आपको बता दें, जो कि क्या होता है, केला व अनानास। ठीक है दोस्तों, शाकीय फल का मतलब क्या होता है, केला व अनानास, इसके एग्जाम्पल है। अगला दोस्तों ऐसे फल जिसमें क्या है, झाड़ी नुमा, मतलब झाड़ी नुमा वृद्धि वाले हो, फालसा, अनार और करौंदा। दोस्तों फालसा, अनार और करौंदा। अगला दोस्तों हम लोग देखते हैं काष्ठीय संरचना वाले फल। तो दोस्तों इसे हम लोग वुडी स्ट्रक्चर फ्रूट भी कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल बेर, आम, चीकू, अमरूद, जामुन, आड़ू और नाशपाती, सेब। दोस्तों ये क्या होते हैं सभी काष्ठीय संरचना या वुडी स्ट्रक्चर। मतलब होता क्या है कि इनमें जो इनकी शाखाएं होती बहुत अधिक मजबूत होती है, इसलिए इन्हें वुडी स्ट्रक्चर भी कहते हैं। अगला है दोस्तों फलों के प्रकार के आधार पर। अब दोस्तों हम लोग इसमें जो फ्रूट और टाइप ऑफ फ्रूट के ऑन बेस्ड पढ़ेंगे इसको, तो इसमें सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं अस्टिल फल, जिसे दोस्तों ड्रूप या स्टोन टाइप फ्रूट भी कहते हैं। तो इसमें दोस्तों सबसे पहला है आम, बादाम, बेर, खुबानी, जामुन, नारियल और आलू। नेक्स्ट है दोस्तों सरस। सरस को हम लोग बेरी टाइप फ्रूट कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल हम लोग देखते हैं पपीता, केला, चीकू, खजूर, अमरूद व अंगूर। दोस्तों सरस फल को आप ऐसे भी जान सकते हैं जिसमें क्या होता है कि अधिक मांसल भाग पाया जाता है, जिसे हम लोग सरस फल भी कहते हैं। दोस्तों ने अगला हम देखते हैं पोम। ठीक है दोस्तों, तो पोम में होता है नाशपाती, सेब और लोकाट। दोस्तों अगर आपको पोम फलों का अगर आपको एग्जांपल याद करने बोले तो आप हमेशा टेम्परेट फ्रूट वाले जो फल है उनके बारे में याद करें, क्योंकि टेम्परेट फल ही पोम फल के टाइप होते हैं। अगला देखते हैं दोस्तों हम लोग हेस्पोरिडियम। ठीक है दोस्तों, तो इसमें संतरा या आप ऐसे बोल सकते हैं कि जितने भी नींबू वर्गीय फसलें होती है। दोस्तों नेक्स्ट देखते हैं हम लोग नट टाइप की जो फ्रूट फ्रूट है वो है लीची और काजू। अगला है दोस्तों हमारा कैप्सूल टाइप के फ्रूट आंवला और केरम बोला। नेक्स्ट है दोस्तों ब्लास्टर। तो दोस्तों ब्लास्टर में ओनली फॉर एक, एक ही फ्रूट आता है, वो की है जो है अपना अनार है, जिसे हम लोग पोमोग्रेनेट भी कहते हैं। अगला है दोस्तों हमारा एम्बी सारका। तो ये दोस्तों ये बेलपत्र है। अब दोस्तों हम लोग देखते हैं कि वृद्धि के कम विस्तार के आधार पर फलों का वर्गीकरण। दोस्तों तो इसमें सबसे पहले हम लोग देखते हैं सदाबहार, पतझड़ी। ठीक है दोस्तों, तो सदाबहार जिसे हम लोग एवरग्रीन कहते हैं, पतझड़ी जिसे हम लोग कहते हैं डेसी डेसीड्यूस। तो इसमें होता क्या है दोस्तों, सदाबहार मतलब ऐसे फल जो क्या हमेशा हरे भरे रहते हैं, और पतझड़ी मतलब दोस्तों कि क्या होता है कि इसमें कुछ समय के लिए पत्तियां रहती हैं और कुछ समय पत्तियां नहीं रहती। तो दोस्तों फॉर एग्जांपल इसमें क्या है, सदाबहार का आम, नींबू और चीकू। और पतझड़ी का जो फॉर एग्जांपल है सेब, आड़ू, नाशपाती, आलूचा, खुबानी। ठीक है दोस्तों, ये सभी क्या है, शीतोष्ण फल हैं। अब दोस्तों हम लोग देख लेते हैं वनस्पति संबंध के आधार पर फलों का वर्गीकरण। तो दोस्तों यहाँ पे कुछ टेबल बनी हुई है, मैं आपको इसको समझा दे रहा हूँ पूरा। दोस्तों सबसे पहले हम देख लेते हैं जो फैमिली जिसे हम लोग कुल कहते हैं और फल। ठीक है दोस्तों, सबसे फर्स्ट है यहाँ पे म्यूजेसी। तो दोस्तों जो म्यूजेसी है ये केला की फैमिली है। एनाकार्डेसी ये आम और काजू की फैमिली है। रोजेसी ये सेब, नाशपाती, आड़ू, लोकाट, आलूचार, खुबानी। और दोस्तों जो रोजेसी फैमिली है ये गुलाब की भी फैमिली है। अगला हम देखते हैं दोस्तों पुनिकेसी, पुनिकेसी जो है अनार की फैमिली है। अगला अगला हम देखते हैं जगलेंडिसी, ये अखरोट की फैमिली है। दोस्तों अगला देखते हैं हम लोग मिर्टिएसी, ये अमरूद की फैमिली है। केरिकेसी दोस्तों पपीता की फैमिली। यूफोरबिएसी आंवला की फैमिली है। मोरेसी अंजीर, कटहल या ब्रेडफ्रूट की फैमिली है। सपोटेसी दोस्तों ये सपोटा या खिरनी की फैमिली है। रूटेसी नींबू या बेल, ये नींबू वर्गीय जितनी भी फल होते हैं ये रूटेसी उसकी फैमिली होती है। अगला देखते हैं दोस्तों रामेनेसी, ये बेर की फैमिली है। अगला है दोस्तों एरेकेसी या पामोसी, ये खजूर की फैमिली है। अगला है दोस्तों विटेसी अंगूर की फैमिली है और टिलीएसी फालसा की फैमिली है। तो दोस्तों ये हुआ हमारा वानस्पतिक संबंध के आधार पर वर्गीकरण। अगला हम देखते हैं दोस्तों पकने के व्यवहार पर फलों का वर्गीकरण। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं दोस्तों पकने के आधार पर निम्न दो प्रकार के हैं। सबसे पहला हम लोग देख लेते हैं क्लाइमेट्रिक फल। ठीक है दोस्तों, तो इसमें होता क्या है, वह फल जिसमें परिपक्वता के समय श्वसन दर अधिक होती है तथा कुछ हद तक स्थिर रहती है, जबकि कटाई के बाद पकना शुरू होते ही धीरे-धीरे बढ़ने लगते हैं, जिसे हम लोग क्लाइमेट्रिक फल कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैंगो, गुआवा, केरिका, चीकू, बनाना, खजूर या टमाटर। ठीक है दोस्तों, जो टमाटर भी है ये सब्जी के सब्जी में से उपयोग किया जाता है, वैसे ये फल ही है। ठीक है दोस्तों, अगला हम देखते हैं दोस्तों नॉन क्लाइमेट्रिक फल। तो दोस्तों ये क्या होता है कि इस वर्ग के फलों में पकते समय श्वसन दर क्या होती है, धीरे धीरे घटने लगती है। ठीक है दोस्तों, उसमें क्या होता है कि बढ़ती थी, मतलब जो क्लाइमेट्रिक फ्रूट होते हैं उसमें बढ़ती है, और जो नॉन क्लाइमेट्रिक फ्रूट होते हैं उसमें धीरे धीरे घटने लगती है। फॉर एग्जाम्पल इसमें हम लोग देखते हैं लीची, नींबू, संतरा, अंगूर, अनार। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट दोस्तों अगला जो क्लासिफिकेशन है ये है खाने वाले भाग के आधार पर फलों का वर्गीकरण। तो दोस्तों मैं सबसे पहले आपको बता दूं, खाने वाले जो भाग होते हैं इसमें मेसोकार्प, पेरिकार्प, ये सब अलग अलग भाग होते हैं, जिससे कि हम लोग अब देखते हैं जो आम होता है इसमें जो खाने वाला जो भाग होता है, जो एडिबल पार्ट होता है, ये मीजोकार्प होता है। अगला दोस्तों हम लोग देखते हैं जो केला होता है, इसमें मध्य फल भित्ति या अंतःभित्ति को हम लोग खाते हैं। अगला है दोस्तों जो अंगूर है, इसे में फल भित्ति या प्लेसेंटा को हम लोग खाने के उपयोग करते हैं। नेक्स्ट है दोस्तों हमारा नारियल, इसमें हम लोग भ्रूण व भ्रूण पोष खाते हैं, जैसे कि अंदर का जो भाग होता है उसे हम लोग खाते हैं। अगला है दोस्तों जो अमरूद है, इसमें फल भित्ति व प्लेसेंटा खाते हैं। दोस्तों अनार जो है इसमें रसदार बीज खाते हैं। नेक्स्ट है दोस्तों हमारा नाशपाती, इसमें जो मांसल पुष्पासन होता है उसे खाते हैं। अगला दोस्तों बेल, इसमें हम लोग पेरिकार्प की मांसल भित्ति को खाते हैं। अगला है दोस्तों हमारा जामुन, फल भित्ति तथा पेरिकार्प को इसमें हम लोग खाते हैं। नींबू अंतःभित्ति के रसदार एक कोशिकीय रोम को हम लोग इसमें खाते हैं। अगला है दोस्तों हमारा बेर, इसमें हम बाह्य व मध्य फल भित्ति को खाते हैं। तो दोस्तों ये हुआ हमारा खाए जाने वाले भाग के आधार पर। अब अगला है दोस्तों हमारा लवण सहनशीलता के आधार पर। तो दोस्तों जो लवण सहनशीलता के आधार पर इसे निम्न तीन भागों में बांटा गया है। अधिक लवण सहनशील फसल, मध्यम लवणशील लवण सहनशील फसल, अगला है कम लवणशील सहनशील फसल। तो दोस्तों जो अधिक लवण सहन सहनशील फसल जो होती है वो क्या करती है, अधिक लवण को सहन करती है। जैसे कि एग्जाम्पल में हम लोग देखें खजूर, अमरूद, बेर, आंवला। खजूर, अमरूद, बेर, आंवला। अगला है मध्यम लवण सहनशील फसल। इसमें देखते हैं दोस्तों हम लोग अनार, फालसा, अंगूर, संतरा और कम लवण सहनशील जो फसल है ये आम, नाशपाती, नींबू वर्गीय जितनी भी फसल है ये सबसे कम लवणशील फसल होती है। तो दोस्तों ये लेक्चर आपको कैसा लगा, ये वीडियो आपको कैसा लगा, प्लीज़ हमें कमेंट।